नमस्कार दोस्तों explore with MKV में एक बार आपका फिर से स्वाधत करता हूं और आज के वीडियो में आप देखने जा रहे हैं अयुद्या में हो रहे संदेलिय करन के पारे में तो दोस्तों आज के सफर की शुरुआत होने जा रही है मेरी वक्ति पत्मार्क से लटामंगेश करें चौक की और वीडियो में आप मेरे साथ बने रहना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना यह दोस्तों भक्ती पत मार्ग जो की सर्यो गाट की दरफ जारा हूँ मैं उसी डियरेक्शन में जहां सर्यो नदी हैगी तो वहां गाट की दरफ जा रहा हूँ हनमानगडी से होता हुआ और यहां पर कैसी सजावट ति विरिये वही सब दिखाने के लिए यह वीडियो आपक आयोधिया में किसी भी साइट से जो भी रास्ते पनमान गड़ी और श्री राम लला मंदर की और जाते हैं उनके नाम बरन दिये गए हैं इसका भी नाम भक्ति पत मार्ग लखा गया है गाँ और सुरक के दोनों और बने हुए दुकाने मकान या जो बड़े भवन हैंगे उनक को एक जैसा रंग दिया गया है ताकि आपको इस अधुलिक का जो दौर में त्रेता यूग का आभास होता रहे हैं सड़क पर हो रही इस तरह की फूलों के पूरण द्वार भी आपको थोड़ी थोड़ी दूरी पर देखने को मिल जाएंगे और बिल्कुल एक जैसा ही रं करने वाले रास्तों की और पढ़ेंगे तो आपको कुछ ऐसा ही ऐसास होगा कि आप अधुलिक्ता के साथ साथ कुछ पुराना सत्यूग क्रेता यूग को भी मैसूस कर सकेंगे सड़क पर इस समय सभी लोग पैदल यात्रा करके लता मंगेशकर चौक की और बढ़ रहे हैं उसका कारण ये है कि वहाँ पर कुछ अनोखी सजावत की जा रही है असली फूलों के द्वारा जी हां दोस्तों काकरतिक फूलों के द्वारा रोड पे हो रहे इसी संदेरिय कर अभी भी काफी दुकाने खुली हुई है और जो दुकाने बंद हैं उनके शरी राम जी से सम्मंदित कुछ चिन अंकित किये हैं दुकान के शटर के उपर तो दोस्तों यही सब साज सज्जा को देखते हुए फूलों के तोरण द्वार को देखते हुए हम आगे तो दोस्तों हम नजदीक पहुच चुके हैं अब लता मंगेश कर चौक के पास और एक ये बड़ी सी फूलों की दिवार तैयार कर दी गई हैं आयोध्या वासियों के लिए आयोध्या में आने वाले राम लला भगवान के धरशन करने के लिए तांकि वो इस फूलों की दि बना रहने दें इसको नुकसान ना पहुंचाएं ना पहुंचने दें सड़कों पर जबर दस्त बड़ी बड़ी लाइटें भी लगा दी गई हैं और पबलिक भी आप देख सकते हैं कि लता मंगेश कर चौक पर काफी ज़्यादा पहुच चुकी हैं सभी का एक कौतुहू है कि रामदला मंदल का मंदल का उठाटन 22 जनवरी को हो जाएगा और 23 जनवरी से आम जन को भी दर्शन होने शुरू हो जाएंगी तो खेर दोस्तों अब बात करते हैं स्वारे सामराग्य लता मंगेश करके पहरे में उनके नाम पर यहां पर यह चौक का नाम रखा गया है और क्योंकि वो स्वारे सामराग्य हैं तो उनी की जो एक पसंद दीदा वाद्य यंकर है जिसका नाम है वीडा उसको यहां पर लगाया गया है इस वीडा का साइज लगबग 40 फिट लंबा है गा और कई टन्वजनी यह वीडा यहां पर लगाई गया है पास में ही यहां पर हनुमान जी की मूर्पी का भी जिर्मान किया जा रहा है जिस पर राम जी और लक्ष्मन जी उनके कंदे पर बैखें देखें अभी आपने तो बात करते हैं यहां पर लता अंगेश कर चौफ के बारे में मीडिया का जमावाणा तो यहां हर समय बना ही रहता है आने वाली पबलिक भी यहां पर बिना रुके आगे नहीं बढ़ पाती क्योंकि वो इस वीडा को देखकर चका चौंद भी हो जाती है और इस पर भी बहुत सुन्दर काम भी किया गया है सुनेरी रंकी यह वीना देखने में बहुत सुन्दर लगती हैगी आप यहां पर देख भी सकते हैं कि लगातार यहां पर सजावत के साथ सथ सफाई का भी विशेश रूप से ध्यान रखा गया है प्रकृतिक फूलों से इस चौंप की सुन्दर्य करण को बढ़ा दिया गया है और इसकी सुन्दर्ता को बनाए रखने के लिए हम सब का सयोग भी पहँद जरूरी है दोस्तों बक्ती पत मार्ग पर चलते हुए दता मंगेश कर चौंप तक जो मैंने आपको इस मार्ग की सुन्दर्य करण को दिखाया वो आपको कैसा लगा अवश्य बताना